ओके तो दोस्तों जैसे कि आप सबको पता हुआ कि इसलिए डिजनी के तरप से मौना की लाइव एक्शन मूवीज के साथ उसकी सीकुल का भी अनॉस्मेंट कर दिया गया है जहाँ पर उसकी एक छोटी सी ग्दिम्स के साथ एक गॉंसर्प आट को भी इलीस किया गया है बाकी इस मूवी को लेकर मेरा पॉइंट अव्यू शेयर करो तो मेरे इसाब चीज इतने भी एनिमेशन मूवीज हैं उनकी कमपरिजन में एक पॉफट कॉमेडि फैंटेज जामा एनिमेशन मूवीज है जहाँ पर फुली एंगेजिंग स्टोरी लाइन दमदार एंड फ़नी फाइनली टेफिटी की दिल को लोटा देती है जहां टेफिटी के पास अपना दिल ना होने के वज़ए से वो एक लावार अक्षिस में कनवर्ट हो चुकी थी और इसके बाद वो फाइनली अपने नेचर वाले अपतार में आ चुके हैं और अगर आपने इस मूवी को तो आपको रेलाइज होगा कि यही था में रिजन जहां पर मौाना की टापो धिरे धिरे खतम हो रही थी और इसके बाद वो मौाना को एक नाओ गिप्ट करती है और मावी को दिब्यशू जिसके बाद से वो कई सारे डिफरन डिफरन जानवर वाले अफ्तार में कनवर्ट हो सकता था और इसके बाद वो अपनी घर लोड जाती है और अपनी कभीले की एक नेप तुनसस बन जाती है और वो आगे जाकर अपने कभीले को ये भी रेलाइस करवाती है जो वो पहले से ही है यानि एक सच्चा नौचालक और उन्हें वो गाइड करने लगती है तो ये मुआना की ending explanation जिसे देखने के बाद ये तो confirm हो जाता है कि मुआना की पूरी कभीले आगे जाकर नौचालक ही बनेंगे और वो समंदर के पार भी जा सकते हैं क्योंकि उन लोग की नाओ ना चलाने का main reason यही था कि उस कभीले की पूरवर समंदर में नौचालक थे बट एक दिन मचली पकड़ने के चकर में वो समंदर के थोड़ी आगे जले जाते हैं और वो आगे जाकर समंदर में कहीं खो जाते हैं और यही था main reason जहां पर मुआना की फादर अपनी पूरी कभीले को समंदर के किलारे से आगे ना जाने के लिए कहते थे बट अब उस डर को finally मुआना ने खतम कर दिया है और इसकी चलते मुआना की second part में हमें उसकी पूरवज और कभीले के बार में और भी ज़्यादा जानकारी दिखने को मिले और मुआना की second part को लेकर एक और interesting pointer वो है समंदर के साथ उसकी connection क्योंकि part 1 में मुआना की adventure कहाने में मावी के साथ समंदर भी एक important character था जिसने मुआना का साथ दिया था तो इस बार मुआना और समंदर की connection को देखना और भी ज़्यादा interesting होगा बाकि मुआना की second part को लेकर ने catar, ने animals और ने creatures के साथ साथ ने ने god भी हमें दिखने को मिलने वाले हैं क्योंकि मुआना की next part को लेकर एक और interesting things है और वो है god की connection क्योंकि मावी actually में एक demigod है जो देपताओं से connected है तो ये एक main reason हो सकता है मुआना की second part में ने ने god की appearance का तो ये movie release होने वाला है November 2024 को जिसके लिए मैं बहुत ही दा excited हूँ बाकि इस movie को लेकर आप क्या-क्या expect करते हो हमें comment box में जरूर बता है तो ये थी आज की वीडियो वीडियो गर पसंद आया तो वीडियो जरूर लाइक शर्ण सुस्क्राइब करें मिलें को जब वीडियो के साथ में अभी के लिए धन्यवाद